Hello everyone and welcome back to Eynsomniacs Studios. मेरा नाम है जतिन और आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कैसे आप अपने वोकल्स को प्रोफेशनली रिकॉर्ड कर सकते हो अपने घर पे। पहले मैं एक वीडियो बना चुका हूं जहां पे मैंने आपको बताया था कि कैसे आप वोकल रिकॉर्ड करोगे, लेकिन वहां पे मैंने आपको सिर्फ सेटिंग्स बताई थी जो आप अपने DAW पे करोगे। बट आज इस वीडियो में मैं बताऊंगा जो आपकी इक्विपमेंट्स हैं कैसे आपको सेटअप करना है, क्या चीजें रखनी है सो that आपको एक प्रोफेशनल वाली वोकल की क्वालिटी आपको अपने ट्रैक्स में मिले। सो, मैं सिंगर नहीं हूं, मैं वोकल्स नहीं गाता हूं। सो, आज हमारे साथ हैं गौरव, जिनको आप पहले भी मेरी वीडियोस में देख चुके हो, सिंगर एंड गिटारिस्ट। सो यहाँ पे मैंने इनको बुलाया सो that ये एक डेमो सॉन्ग यहाँ पे गाएं सो that आपको अच्छे से मैं एक्सप्लेन कर पाऊं कि कैसे हमें वोकल्स को रिकॉर्ड करना है। सो, अब सीधा चलते हैं स्क्रीन पे, अलग-अलग आपको स्क्रीन्स दिखेंगी एंड वहां पे बताऊंगा कि कैसे सब चीजों को आपको सेटअप करना है। सो, सीधा चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन पे। सो गाइज यहाँ पे आप देख सकते हो हम हैं अपने DAW में एंड यहाँ पे मैं यूज कर रहा हूँ एबल्टन। आप कोई भी DAW use कर सकते हो, FL Studio, Logic, Cubase, Ableton कोई भी यूज कर सकते हो। सो, सबसे पहला जो आपको काम करना है वो आपको करना है अपना ऑडियो ड्राइवर सिलेक्ट करना। जो आप ऑडियो इंटरफेस यूज कर रहे हो आपको वो यहाँ पे सिलेक्ट करना है। Audio device, Focusrite, USB audio. So यहाँ पे मैं अभी Focusrite Scarlett two i four use कर रहा हूँ। ये डिपेंड करेगा कि आप कौन सा साउंड कार्ड या फिर ऑडियो इंटरफेस यूज कर रहे हो। सो, वही आपको नाम यहाँ पे सिलेक्ट करना है। Then उसके बाद यहाँ पे आता है टेम्पो। आप जो ट्रैक रिकॉर्ड करोगे उसका टेम्पो क्या होना चाहिए। सो, अगर आप एक प्रोड्यूसर हो सो उस केस में आप यहाँ से जाके टैप कर सकते हो एंड देख सकते हो आप जो ट्रैक गाना चाह रहे हो या फिर आपका जो आर्टिस्ट है वो गाना चाह रहा है उसका टेम्पो क्या है। या फिर आप डायरेक्टली अपने सिंगर से ही, अपने आर्टिस्ट से ही पूछ सकते हो कि क्या टेम्पो है। सो, अभी जो हम रिकॉर्ड कर रहे हैं यहाँ पे जो आर्टिस्ट है मैंने उनसे पूछा है, सो, इसका टेम्पो अभी क्या है?
अप्रॉक्सीमेट 58, हमने भी 58 रखा है टेम्पो।
सो, यहाँ से हम सबसे पहले टेम्पो सेट कर लेंगे 58। Then उसके बाद यहाँ पे आता है जो आपका माइक है, हार्डवेयर है, वो किस पोजीशन पे होना चाहिए, Mic Distance आपका क्या होना चाहिए। सो, अभी आप जैसा कि सामने देख सकते हो यहाँ पे कंडेंसर माइक्रोफोन हम यूज कर रहे हैं, रोड NT1A, and सामने आप देख सकते हो डिस्टेंस अभी कितना है,
uh, मैंने हार्डली फोर इंच का गैप रखा है माइक।
4 टू 5 इंचेस यहाँ पे होगा because बीच में पॉप फिल्टर भी है। सो, ये टोटली डिपेंड करेगा आपके सिंगर, आपके आर्टिस्ट के ऊपर कि क्या फील उसको चाहिए अपने ट्रैक में। फॉर एग्जाम्पल अगर वो थोड़ी सी भारी आवाज़ चाहता है सो वहाँ पे थोड़ा सा माइक के पास हो जाएगा, एंड अगर वो थोड़ी सी अपनी आवाज़ जो चाहता है थोड़ी सी हाई एंड में, मिड हाइज में चाहता है, सो वहाँ पे थोड़ा सा माइक का डिस्टेंस डिस्टेंस जो है वो आपको थोड़ा सा ज़्यादा रखना होगा। जैसे ही आप माइक से थोड़ा सा पीछे होगे आपके वॉल्यूम्स तो रिड्यूस हो जाएंगे, लेकिन जो आपकी टोन है वोकल्स की वो भी थोड़ी सी भारी से थोड़ी सी लाइट हो जाएगी।
सो, ये टोटली डिपेंड करेगा आपके आर्टिस्ट के ऊपर किस टाइप का आप ट्रैक बनाना चाह रहे हो एंड किस टाइप की वोकल क्वालिटी उन्हें चाहिए, वोकल टोन उन्हें चाहिए अपने ट्रैक में। देन उसके बाद यहाँ पे बारी आती है Gain Levels की। सो गेन लेवल सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है बिकॉज आपको गेन लेवल ऐसा सेट करना है सो that आपका जो वोकल्स है वो कहीं भी क्लिप ना करे। सो, अभी हम रिकॉर्ड करने से पहले एक डेमो क्लिप यहाँ पे रिकॉर्ड करेंगे, हम देखेंगे कि क्या यहाँ पे हमारे वॉल्यूम लेवल जा रहे हैं। सो, स्क्रीन पे आप देख सकते हो हमारा ऑडियो इंटरफेस, मैं जूम करके आपको दिखा दूंगा। सो, अभी जो हमारा गेन लेवल है वो 50% पे सेट है। सो, एक बार एक ट्रैक यहाँ पे सिर्फ आप गाओ, हम सिर्फ वॉल्यूम चेक करेंगे यहाँ पे।
ऐसा भी क्या मिलना साथ होके तन्हा, ऐसी क्यों सजा हमने है पाई, रांझणा वे फिर से मुझे जीना, तुझ पे है मरना, फिर से दिल ने दी है ये दुहाई, साजना वे लकीरों पे लिख दी क्यों जुदाई, गैर सा हुआ खुद से ही ना कोई मेरा, दर्द से कर ले चल यारी दिल ये कह रहा, खोलूं जो बाहें गम क्यों ये सिमट रहे हैं आंखों के आगे, लम्हे ये क्यों घट रहे हैं, जान के से कोई सहता जुदाइयाँ, चदरिया झीनी रे झीनी, चदरिया झीनी रे झीनी, आंखें भीनी रे भीनी रे भीनी, यादें झीनी रे झीनी रे झीनी, चदरिया झीनी रे झीनी, चदरिया झीनी रे झीनी, आंखें भीनी रे भीनी रे भीनी, यादें झीनी ये झीनी रे झीनी।
सो, यहाँ पे आप देख सकते हो हमारा जो गेन लेवल था वो ग्रीन पर ही था। आप यहाँ पे कंफ्यूज मत होना, ये रेड जो है ये 48 वोल्ट्स का जो है वो है, ये 48 वोल्ट्स जो है वो एक्टिव है। सो, यहाँ पे जो गेन लेवल है वो 50% पे हमने अभी रखा है। आपको ज़्यादा लो भी नहीं रखना है बिकॉज बाद में जाके आपको काफ़ी ज़्यादा गेन ऐड करना पड़ेगा, वो थोड़ा सा प्रॉब्लमेटिक हो सकता है। एंड यहाँ पे आपको गेन ज़्यादा भी नहीं रखना है बिकॉज यहाँ पे क्लिप भी कर सकता है। सो, अगर मैं इसको अभी थोड़ा सा एक्सीड करता हूँ, यहाँ पे अप्रॉक्सीमेटली 75 कर देता हूँ। एक बार अब एक बार आप गाना
खोलूं जो है, गम क्यों ये सिमट रहे हैं।
सो, यहाँ पे अभी आप देख सकते हो जो हमारे लेवल्स थे वो क्लिप हो रहे थे, ग्रीन से रेड हो रहा था। सो, अब हम क्या करेंगे, इसका एक अच्छा गेन लेवल सेट करने के लिए सिंगर को, आर्टिस्ट को आपने बोलना है कि आप गाओ, देन उसके बाद आप थोड़ा सा जैसे ही वो क्लिप करेगा आपको उसको रिड्यूस करना है एंड वहां पे एक स्वीट स्पॉट देखना है। सो, एक बार आप फिर से गाइए गौरव।
ऐसा भी क्या मिलना साथ होके तन्हा, ऐसी क्यों सजा हमने है पाई रांझणा वे, फिर से मुझे जीना तुझ पे है मरना, फिर से दिल ने दी है ये दुहाई रांझणा वे, लकीरों पे लिख दी क्यों जुदाई, गैर सा हुआ खुद से ही ना कोई मेरा, दर्द से कर ले चल यारी दिल ये कह रहा।
सो, यहाँ पे आप देख सकते हो बीच में जैसी क्लिप हुआ था मैंने थोड़ा सा गेन लेवल रिड्यूस कर दिया था एंड अभी यहाँ पे 55 टू 60% पे है। सो, यहाँ पे अभी एक हमें स्वीट स्पॉट मिल रहा है, हमारे जो वोकल्स हैं वो क्लिप नहीं हो रहे हैं। सो, ये हमने गेन लेवल यहाँ पे सेट कर दिया है। सो, अब बारी आती है जो आपके आर्टिस्ट ने हेडफोन्स पहने हैं। सो, हेडफोन्स आपको इस टाइप के चाहिए होंगे जो थोड़े से टाइट हो, जैसे अभी हम यूज कर रहे हैं Audio Technica M twenty X and अगर हमारे पास एक और हेडफोन है, एक बार वो वाला हेडफोन दिखाइएगा। सो, ये है सेनहाइजर एच डी टू जीरो सिक्स। अगर हम इसको यूज करते हैं सो ये वाला जो हेडफोन है ये थोड़ा सा वॉल्यूम जो है वो लीक करता है। इसमें क्या होगा, आपका जो क्लिक्स होंगे, आपके जो टेम्पो का मेट्रोनोम चल रहा होगा वो रिकॉर्ड कर सकता है आपका माइक्रोफोन। सो आपकी रिकॉर्डिंग में वो टिक टिक की आवाज भी आ सकती है। सो आपको एक अच्छा हेडफोन भी यूज करना है जो थोड़ा सा टाइट हो, जो साउंड लीक ना करे। जैसा कि मैंने बताया अभी हम यूज कर रहे हैं Audio Technica M twenty X. Last but not the least, यहां पे हम बात करते हैं इफेक्ट्स की। इफेक्ट्स आपको देखना है जो आपका ऑडियो ट्रैक है, इस केस में हमारे पास एक ही ऑडियो ट्रैक है। सो यहां पे आपको देखना है कोई भी इफेक्ट्स नहीं होने चाहिए, ना कोई कंप्रेसर, ना कोई ईक्यू या फिर कोई भी कंप्रेसर या फिर मल्टी बैंड कंप्रेसर, किसी भी तरीके का इफेक्ट्स यहाँ पे नहीं होने चाहिए। ये आप देख सकते हो यहाँ पे कोई भी इफेक्ट्स नहीं है। साथ में आपको क्रॉस चेक करना है जो आपका मास्टर चैनल है उस पे भी कोई इफेक्ट्स नहीं होने चाहिए, बिकॉज हमें जो अपनी साउंड है वो रॉ रिकॉर्ड करनी है, देन उसके बाद हम उसको प्रोसेस करेंगे। सो, यहाँ पे हमने सारी चीजें कर ली हैं। सो, अब यहाँ से मैंने अपना माइक सिलेक्ट कर लिया है, जो मेरा चैनल है सेकंड चैनल। अब हम रिकॉर्ड स्टार्ट करेंगे। सो, यहाँ पे मेट्रोनॉम को कर देते हैं ऑन और अब यहाँ से हम करेंगे इसको रिकॉर्ड। सबसे पहले इसको आर्म कर लेंगे। अब ये आर्म हो गया है रिकॉर्डिंग के लिए और उसके बाद थ्री टू वन गो।
ऐसा भी क्या मिलना साथ होके तन्हा, ऐसी क्यों सजा हमने है पाई रांझणा वे, फिर से मुझे जीना तुझ पे है मरना, फिर से दिल ने दी है ये दुहाई रांझणा वे, लकीरों पे लिख दी क्यों जुदाई, गैर सा हुआ खुद से ही ना कोई मेरा, दर्द से कर ले चल यारी दिल ये कह रहा, खोलूं जो बाहें गम क्यों ये सिमट रहे हैं आँखों के आगे, लम्हे ये क्यों घट रहे हैं, जाने कैसे कोई सहता जुदाइयाँ, चदरिया जीनी रे जीनी, चदरिया जीनी रे जीनी, यादें भीनी रे भीनी रे भीनी, यादें भीनी रे भीनी रे भीनी, चदरिया जीनी रे जीनी, चदरिया जीनी रे जीनी, यादें भीनी रे भीनी रे भीनी, यादें भीनी रे भीनी रे भीनी।
सो, जैसा कि आप देख सकते हो यहाँ पे हमने वोकल्स रिकॉर्ड कर लिए हैं एंड अगर आप स्क्रीन पे ढंग से देखो सो इस सेक्शन में आप देख सकते हो बहुत हाई पीक्स गई हैं, ये जैसा कि आप देख सकते हो। लेकिन एट द सेम टाइम अगर आप देखोगे हमारा जो ऑडियो इंटरफेस है वहां पे हमारे वोकल्स क्लिप नहीं हुए थे, हमारे जो ऑडियो लेवल्स हैं वो क्लिप नहीं हुए थे। सो, यहाँ पे एक तरीके से इन वोकल्स में इस पोर्शन में एनर्जी आई है, लेकिन कहीं भी वो किसी भी तरीके से डिस्टॉर्ट नहीं हुए हैं बिकॉज यहाँ पे क्लिप नहीं हुए थे वोकल्स। जस्ट बिकॉज हमने जो ऑडियो लेवल्स हैं, गेन नॉब है, उसको एक परफेक्टली जगह पे, एक स्वीट स्पॉट पे उसके हमने उसको सेट करा था। सो, यहाँ पे एक अच्छी डायनामिक रेंज हमको मिल गई है वोकल्स की। आगे वीडियो में मैं आपको बताऊंगा, आई मीन नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि किस टाइप से आप वोकल प्रोसेसिंग भी कर सकते हो। वैसे मैं ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूं, कार्ड में और डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, आप जाके चेक कर सकते हो। सो गाइस, मैंने एक वीडियो और बनाई थी जहां पे मैंने आपको vocal recording tips and tricks बताई थी। सो, अगर आपने वो वीडियो चेकआउट नहीं करी है सो उसका लिंक आपको कार्ड में और डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जाके चेक कर सकते हो। एंड आज इस वीडियो से आई होप आपको काफी सारी नॉलेज मिली हो। सो थैंक यू गौरव जो आपने इस वीडियो के लिए हेल्प करा, एंड बाकी सबके लिए भी काफी सारी हेल्प हो जाएगी। इनके चैनल का लिंक मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में। और अगर ये वीडियो अच्छा लगा है सो वीडियो को कर देना लाइक, चैनल को कर देना सब्सक्राइब, प्लस ये वीडियो शेयर भी कर देना अपने फ्रेंड्स के साथ सो दैट उन्हें भी कुछ नॉलेज मिल जाए। अगर आपके मन में अभी भी कोई डाउट्स हैं या क्वेरीज हैं सो कमेंट सेक्शन खुला है, आप मुझसे पूछ सकते हो, साथ में सजेशंस भी दे सकते हो कि मुझे और कौन सी वीडियोस बनानी चाहिए। फिलहाल आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।